सभी व्यूवर्स को मेरा हिर्दय से प्रडाम आशा करता हूँ कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और मस्थ होंगे मेरा नाम है लगकुष मिश्रा और मैं आपको स्सकी पढ़ाता हूँ तो आईए बिना आपके समय को बरबात किये हुए हम अपने आज के टॉपिक को समझते हैं आज हम बात करेंगे कुछ important MCQ questions की ये MCQ questions class 8 history की book से होंगे चैप्टर का नाम है The Making of the National Movement 1870s to 1947 तो आईए इन questions को समझते हैं कोशन नमबर वन है Under whose presidentship Congress adopted the aim of पूर्ण स्वराज इस कोशन में पूछा गया है कि किसकी presidentship यानि कि किसकी अध्यक्षता में कोशन ने एडॉप्ट किया था पूर्ण स्वराज के प्रस्ताव को पूर्ण स्वराज माने full independence, complete independence की बात हुई थी इस कोशन का right answer है option number three पंडित जवाहर लाल नहरू देखिए पंडित जवाहर लाल नहरू की अध्यक्षता में 1929 में पारित किया गया था ये प्रस्ताव जो की पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव था इस प्रस्ताव के आधार पर 26 जनवरी 1930 को पूरे देश में स्वतंतरता दिवस मनाया गया ये कुछ extra information थी आपके लिए question number two है when was the rollet act passed in India इस question में year पूछा है इस question का right answer है option number two 1919 देखे 1919 में गांधी जी ने अंग्रेजो द्वारा हाल ही में पारित किये गए रॉलेट कानून के खिलाफ सत्या ग्रह का आवाहन किया था लोगों से ये कानून अभिव्यक्ति की स्वतंतरता जैसे मूलभूत अधिकारों पर अंकुष लगाने और पुलिस को और ज़्यादा अधिकार देने के लिए लागू किया गया था इससे पुलिस को बहुत ज़्यादा पावर मिल गई थी मैंने अपने चैनल पर रॉलट एक्ट का सेपरेट वीडियो डाला हुआ है अगर आपको रॉलट एक्ट को डीटेल में पढ़ना है तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं कोशन नमबर थी है विच लीग वाज फॉर्मड एट डेका इन 1906 इस कोशन का राइट आंसर है आप्शन नमबर थी मुस्लिम लीग देखें 1906 में मुसल्मान जमीदारों और नवाबों के एक समूह ने ढाका में ओल इंडिया मुसलिम लीग का गठन किया लीग ने बंगाल विभाजन का समर्थन किया था और लीग की मांग थी कि मुसल्मानों के लिए अलग निर्वाजचिका की विवस्था की जाए 1909 में सरकार ने यह मांग मान ली अब परिशदों में कुछ सीटे मुसल्मान उमीदवारों के लिए आरक्षित कर दी गई जिने मुसलिम मद्दाताओं द्वारा ही चुनकर भेजा जाना था तो यह कुछ जानकारी थी मुसलिम लीग के बारे में मैं कोशन का आंसर बताने के साथ साथ आपको थोड़ा थोड़ा डीटेल में भी बता दे रहा हूं ताकि आपके टॉपिक भी प्रिपेर होते रहें इस कोशन का राइट आंसर है औप्शन नमबर वन वंदे मातरम मुवमेंट अब इसको थोड़ा साथ डीटेल में समझ लेते हैं बंगाल के विभाजन से देश भर में गुस्ते की लहर फैल गई सभी लोग विरोध कर रहे थे विशाल जनसभाओं का आयोजन किया जार था जुलूस निकाले जा रहे थे अंग्रेजों के खिलाफ इससे जो संगर्ष उपजा उसे स्वदेशी आंदोलन के नाम से जाना जाता है यह आंदोलन बंगाल में सबसे ताकतवर था परन्तु अन्य इलाकों में भी इसकी भारी गुद सुनाई दे रही थी उदाहरण के लिए देख लीजे कि आंदर के डेल्टा इलाकों में इसे वंदे मातरम आंदोलन के नाम से जाना जाता था बहुत इंपोर्टेंट है जरूर देख लीजेगा इसको कोशन नमबर फाइफ है हू इस्टार्टेट दा हिस्टॉरिक दान्डी मार्च दान्डी मार्च अक्सर सुना हुआ है जानते हैं हम इस कोशन का राइट आंसर है आप्शन नमबर टू महात्मा गांदी महात्मा गांधी ने दांडी मार्च स्टार्ट किया था थोगा सा डीटेल में जान लेते हैं इसके बारे में गांधी जी और उनके अन्वियाई साबर मती से 240 किलोमीटर दूर इस्थित दांडी तट पैदल चल कर गए थे और वहाँ उन्होंने तट पर विखरा नमक इखटा करते हुए नमक कानून का सारवजनिक रूप से उलंगन किया सौल्ट लॉक को ब्रोक किया था वहाँ पर जा करके कोशन नमबर सिक्स है इस कोशन का राइट आंसर है बोथ वन एंड टू अब वन एंड टू क्या है वन है हमारा कॉंग्रेस और टू है मुसलिम लीग कॉंग्रेस और मुसलिम लीग के बीच में ये लखनव समझोता हुआ था लखनव पैक्ट एग्रिमेंट हुआ था इन दोनों ही संगठनों ने देश में प्राती निधिक सरकार के गठन के लिए मिलकर काम करने का फैसला लिया था एक गवर्मेंट बनानी थी इनको कोशन नमबर सेवेन है वेन डिट दा महात्मा गांधी ब्रोक सॉल्ट लॉ अब पूछ रहे हैं कि महात्मा गांधी ने कब सॉल्ट लॉ को तोड़ा था इस कोशन का राइट आंसर है उप्शन नमबर थ्री 6 अप्रेल 1930 6 अप्रेल 1930 को महात्मा गांधी ने एक कानून तोड़ा था आपकी बुक में इमेज भी बनी हुई है उसमें महात्मा गांधी को दिखाया गया है नमक कानूनों को तोड़ते हुए कोशन नमबर 8 है अब इस कोशन में पूछा गया है कि नेटाल कॉंग्रेस को किसने स्टैबलिश किया था इस कोशन का राइट आंसर है आप्शन नमबर 1 महात्मा गांधी 1895 में अन्य भारतियों के साथ महात्मा गांधी ने नसली भेदभाव का विरोत करने के लिए नटाल कॉंग्रेस अगठन किया था कोशन नमबर 9 है इलबर्ट बिल वाज इंट्रोडूस्ड इन विच इयर इस कोशन में पूछा जा रहा है कि इलबर्ट बिल को किस इयर में इंट्रोडूस किया गया था इस कोशन का रहिट आंसर है आप्शन नमबर 3 1883 अब इस बिल के बारे में थ्वासा डिटेल में जान लेते हैं 1883 में सरकार ने इलबर्ट बिल लागू करने का प्रयास किया इसको लेकर के काफी हंगामा हुआ इस विधेयक में प्रावधान किया गया था कि भारती ये नयाधीश भी ब्रिटिश या ये उरोपिय व्यक्तियों पर मुकदमे चला सकते हैं ताकि भारत में काम करने वाले अंग्रेज और भारती ये नयाधीशों के बीच समानता स्थापित की जा सके जब अंग्रेजों के विरोध की वजए से सरकार ने ये विधेयक वापस ले लिया तो भारतीयों ने इस बात का काफी विरोध किया इस घटना से भारत में अंग्रेजों के असली रवाईय का पता चलता था वो कभी नहीं चाहते थे कि भारत में एक्वेल्टी स्थापित हो जाए वो हमेशा discrimination को प्रमोट करते थे हमेशा भारत को डिवाइट करना चाहते थे Question number 10 है In which year Russian revolution happened? इस question में पूछ रहा है कि रूस की क्रांती कब हुई थी? इस question का right answer है Option number 2 1917 1917 में रूस में क्रांती हुई थी तो ये थे आज के कुछ 10 most important questions आप अपने annual exam से पहले इनको जरूर पढ़ लीजिए उमीद करता हूँ कि जितनी भी बाते मैंने आपको इस वीडियो में समझाई है वो सारी की सारी आपको समझ में आ गई होँगी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और नीचे जो बैल आइकन आ रहा है उसको प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे सारे नए वीडियो के नोटिफिकेशन्स आपको मिल जाए इस वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ जादा जादा शेयर करिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलिग्राम चैनल का लिंक है आप उसको जॉइन करके हमारे साथ करनेक्ट हो सकते हैं और हमसे अपने डाउंस को पूछ सकते हैं यह वीडियो आपको कैसा लगा यह आप कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताए मैं भगवान जी से हमेशा आपके उजवल भविश्य की कामना करता हूँ इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जै हिंद जै भालत